Glibs dot in में आपका स्वागत है। मैं हूं आरपी सिंह और आप देख रहे हैं नेशनल अपडेट। देश के बैंकों से करो हजारों करोड़ रुपए लेकर विदेश भागे विजय माल्या का वीवीआईपी जेट विमान नीलाम हो गया है। इसको अमेरिका की एविएशन मैनेजमेंट सेल्स ने चौंतीस दशमलव शून्य आठ करोड़ रुपए में खरीदा है। दरअसल कानूनी अड़चनों के चलते माल्या का यह प्राइवेट जेट विमान तीन बार की नीलामी में भी नीलाम नहीं हो पाया था, जिसमें कभी न कभी कोई न कोई अड़चन आ जाया करती थी। लेकिन इस बार तमाम ऐशो आराम से और सुविधाओं से लैस इस विमान को अमेरिकी कंपनी ने नीलामी में खरीद लिया है। इस विमान का, वीवीआईपी विमान का registration number A three one nine dash one double three C V T V J M M S N two six five zero बताया जा रहा है। 300 करोड़ के घाटे में चल रही दिल्ली की मेट्रो ट्रेन ने दिल्ली एनसीआर के यात्रियों का किराया दो बार बढ़ाया है, वह भी मामूली नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा। तो वहीं 2021 तक लगभग 490 किलोमीटर लंबे रेल नेटवर्क के साथ ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी रेलवे बनने जा रही है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन यानी दिल्ली मेट्रो के लिए लगातार ये दूसरा मौका है जब उसके पहिए थमने की नौबत आते आते बची है। 2021 तक दिल्ली मेट्रो का नेटवर्क 490 किलोमीटर होगा। डीएमआरसी ने जापान इंटरनेशनल कॉरपोरेशन बैंक से बड़ा लोन लिया हुआ है और यह लगभग 20,000 करोड़ से अधिक का बताया जा रहा है। ऐसे में इसकी भरपाई आसान नहीं होगी। पूरे देश में 1 जुलाई से आ, मोबाइल के नंबर 13 अंकों के हो जाएंगे। 1 जुलाई 2018 से नया नंबर लेने पर ग्राहकों को 13 अंकों वाला मोबाइल नंबर दिया जाएगा। इसके लिए तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। सरकार ने इसके लिए सभी राज्यों को निर्देश जारी कर दिए हैं। भारत में मोबाइल नेटवर्क यूजर्स की संख्या लगभग सैंतालीस दशमलव आठ करोड़ पहुंचने की उम्मीद है। 2017 के दिसंबर में मोबाइल नेटवर्क यूजर्स की संख्या सत्रह दशमलव दो दो फीसदी बढ़कर पैंतालीस दशमलव छः करोड़ तक पहुंच गई थी। इस रिपोर्ट में देश से मोबाइल नेटवर्क की लोकप्रियता को दर्शाया गया है, जो कि किफ़ायती होने के कारण लोकप्रिय भी रही है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने मध्य प्रदेश के मंदसौर में 8 साल की बालिका के साथ की गई क्रूरता पर गहरा दुख जताया है। उन्होंने बच्चों की सुरक्षा के लिए देशवासियों से एकजुट होने का आह्वान किया। राहुल ने ट्वीट कर कहा कि मध्य प्रदेश के मंदसौर में 8 साल की बालिका का अपहरण कर उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया गया। यह जीवन तथा मौत से जूझ रही है। इस बालिका के साथ की गई क्रूरता ने मुझे आहत किया है। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहें ग्लिब्स डॉट इन के साथ।
For more information, log on to www.glibs.in.